पटना जंक्षन का नजारा अब जल्द ही बदलने वाला है। दरसल पटना जंक्षन पर अब बहुत जल्द ही एरपोर्ट जैसी सुवधा मिलने वाली है। आपको बता दे कि पटना जंक्षन पर इसी माह से एक्जक्यूटिव लॉंज की शुरुवात होने वाली है। वहीं बताया कि रिल्वे बोर्ड के वरी अधिकारी से उध्धाटन कराने के लिए समय की मांग भी की गई है उनके हां कहते ही इस एक्जक्यूटिव लॉंज का उध्धाटन कर दिया जाएगा अधिकारियों का कहना है कि किसी भी हाल में इस महीने इसकी शुरुवात हो जाएगी ब स्टेशन पर यात्रियों को किसी ट्रेन का इंतजार करना पहले जितना बोरिंग नहीं होगा बता दे कि भारतिये रिल्वे कैटरिंग और टूरिज्म कार्पोरेशन आई यार सी टी सी द्वारा देश के बड़े रिल्वे स्टेशनों पर कार्पोरेट जैसी सुविधा वा का मज़ा हर यात्री ले सकेंगे लेकिन कुछ सुविधाओं के लिए यात्रियों को अतिरिक्त सुल्क भी चुकाना होगा जैसे कि बिजनस सेंटर, कमफर्टेबल चेयर, लजी जनास्ता, बूफे, बच्चों के लिए वीडियो गेम्स, महिलाओं के मनरंजन की सुविधा क के लिए अतिरिक्त सुल्क चुकाना होगा वैरहाल इसके शुरू होने से अभियात्री रिल्वे स्टेशनों पर बूर नहीं हो सकेंगे अच्छों के लिए TV बूर कि लिएपला होने से अभियो इसके लिए। झाल कर चौस्कें, कर को।